Israel और hamas के बीच गाजा में छिड़ी जंग अब भयंकर रूप ले चुकी है। इस युद्ध में hamas को फिलिस्तीन के कई चरमपंथी संगठनों का बखूबी साथ मिल रहा है। iraq का इस्लामिक प्रतिरोधी संगठन हो या hamas के houthi विद्रोही, तो वहीं लेबनान का हिजबुल्लाह हो या सीरिया के प्रतिरोधी लड़ाके, सभी इज़रायल पर मिसाइल, ड्रोन और रॉकेट हमले कर रहे हैं। इन सब के बीच लेबनान का हिजबुल्लाह इस कड़ी में सबसे बड़ा और सबसे अहम किरदार निभाता दिख रहा है। हिजबुल्लाह लड़ाकों ने लेबनान से उत्तरी इज़रायल में जंग का एक ऐसा मोर्चा खोला है जो हर बीतते दिन के साथ खतरनाक हो रहा है। प्रतिरोध की ओर से इज़रायल और इज़रायल की सेना पर जबरदस्त धमाके हो रहे हैं। हमलों की हर दिन एक नई और पहले से ज्यादा खौफनाक सीरीज शुरू की जा रही है, जिसमें इज़रायल के हर एक ठिकानों का चुन चुन कर शिकार हो रहा है। हिजबुल्लाह के घातक UAV यानी अनमैन्ड एरियल व्हीकल इज़रायल के लिए एक बड़ा सिरदर्द बनकर सामने आए हैं। हिजबुल्लाह हर दिन एक से बढ़कर एक UAV लॉन्च कर इज़रायल को बड़ा नुकसान पहुंचा रहा है। बीते दिनों हिजबुल्लाह की ओर से छोड़े गए दो UAV इजरायली सीमा में दाखिल हो गए थे। दावा किया गया कि ये ड्रोन इज़रायल के वायुसेना के सबसे महत्वपूर्ण और संवेदनशील पॉइंट तक घुस आया था, जहां advance observation system Skydio काम करता है। खास बात है कि iran dome जैसे एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम के बावजूद ये ड्रोन इजरायली सीमा के करीब 70 किलोमीटर अंदर तक घुस आया था, जिसे आखिरकार इज़रायल को मार गिराने में सफलता मिली थी। बताया जाता है कि तब तक UAV ने अपने काम को अंजाम तक पहुंचा दिया था। उसने विस्फोटक UAV के लिए रास्ता तैयार कर दिया था। दरअसल स्काईड्यू सिस्टम मिसाइल डिफेंस के लिए गोलानी जंक्शन के पास बड़े ऑब्जर्वेशन बैलून पर बेस्ड है। इसमें एल्टा सिस्टम का एक हाई पावर वाला रेडार मौजूद है। इसे खास तौर से पूर्व और उत्तर की दिशा से आने वाले क्रूज मिसाइलें और UAV को पहचानने के लिए बनाया गया है। बावजूद इसके स्काईड्यू ने भी कोई चेतावनी नहीं दी। इसकी लागत करोड़ों शेकेल बताई जाती है। यह कोई पहली घटना नहीं है। इससे पहले भी हिजबुल्लाह की ओर से छोड़े गए कई UAV इजरायली बलों का काल बनकर टूटे हैं। दावा किया जाता है कि हिजबुल्लाह इन UAV का बड़े स्तर पर इस्तेमाल कर इज़रायल के एयर डिफेंस सिस्टम पर हमलों को बढ़ा रहा है। शुरुआत में हिजबुल्लाह ने इजरायली सेना को अंधा करने के लिए बॉर्डर्स पर तैनात कैमरों और ऑब्जर्वेशन सिस्टम को निशाना बनाया था। मौजूदा युद्ध में हिजबुल्लाह के ड्रोन्स ने IDF को कड़ी चुनौती दी है।
रॉकेटों के उलट ये UAV तेज, ऊंची और सीधे टारगेट पर उड़ान भरते हैं। इनके सामने रेडार भी गच्चा खा जाते हैं। युद्ध के 8 महीने बीत जाने के बाद और उत्तर में बढ़ते UAV खतरे के साथ आईडीएफ की तैयारी पर कई सवाल भी उठ खड़े हुए हैं। इन सब के बावजूद Israel के डिफेंस सूत्रों ने iran dome के जरिए UAV को रोकने में सफलता का दावा किया है। बताया जाता है कि दुनिया भर में ऐसा कोई लेटेस्ट एयर डिफेंस सिस्टम नहीं है जो इस खतरे से पूरी तरह से निपट सके। बाकी देशों की सेनाओं के मुकाबले आईडीएफ बेहतर स्थिति में है। बहरहाल हिजबुल्लाह की ओर से इस्तेमाल किए जा रहे UAV ने मौजूदा युद्ध की दशा और दिशा को पलट कर रख दिया है।